Welcome to R four U channel. तो आज मैं एक्सप्लेन करूंगी house of the dragon के episode नंबर थ्री को, जिसका नाम है सेकंड ऑफ his name. इस episode में बैटल, बहुत से डीप मीनिंग और एंड में हमें फ्यूचर के लिए मेजर थिंग्स जानने को मिलेंगी। अगर आपने लास्ट टू एपिसोड्स की वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप आई बटन को क्लिक करके पहले लास्ट episode को चेकआउट करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं house of the dragon के episode नंबर थ्री की। लास्ट episode में हमने किंग विसरस को एलिसन से शादी करने का ऐलान करते हुए देखा था। Master of the ships Corlys को प्रिंस डेमन के साथ क्रैब फीडर से लड़ने के लिए और हिस्ट्री चेंज करने के लिए दिखाया गया था। अब इस episode में हमें दिखाया जाता है स्टेप स्टोन को, जहां वॉर के कारण तबाही फैली हुई है और चारों तरफ आग जल रही होती है। यहाँ क्रैब फीडर, जो कि प्रिंस डहार है, लोगों को तड़पा कर मार रहा है, पर लोगों को यहाँ अपने किंग विसरस पर भरोसा है कि वो अपनी dragons को लेकर आएंगे, क्रैब फीडर को जला देंगे। यहाँ प्रिंस डेमन विसरस के सबसे बड़े dragon कैराक्सिस में आकर सबके ऊपर आग बरसाता है और वो dragon अपने ही एक आदमी को अपने पैर से कुचल देता है। डेमन क्रैब फीडर को लड़ने के लिए चैलेंज करता है, पर यहाँ क्रैब फीडर एक गुफा में अपनी आर्मी के साथ छुप जाता है और वहीं से डेमन पर हमला करता है। इससे डेमन को एक तीर भी लग जाता है और डेमन बचते हुए अपने dragon में बैठकर वहां से उड़ जाता है। इस episode में हमें तीन साल आगे का सीन दिखाया जा रहा है। अब किंग विसरस की क्वीन होती है एलिसन हाईटावर और उन्हें एक बेबी बॉय भी हुआ होता है जिसका नाम है एरेगॉन the second targaryen. और यहाँ आज प्रिंस एरेगॉन का सेकंड बर्थडे का सेलिब्रेशन चल रहा है। यहाँ hand of the king Otto Hightower अपने भाई के साथ बात कर रहे होते हैं और उनके भाई उन्हें बोलते हैं कि किंग रेनेरा को प्रेफर करते हैं क्योंकि अभी तक किंग ने प्रिंस एगॉन को अपना उत्तराधिकारी नहीं बनाया है। पर यहाँ ऑटो हाईटावर अपने भाई को ये बोलकर चुप करा देते हैं कि वो दिन भी जल्दी आएगा। सेलिब्रेशन के बीच में किंग विसरस को मैसेज मिलता है कि स्टेप स्टोन में हेल्प की जरूरत है, पर किंग विसरस यहाँ ज्यादा उस पर ध्यान नहीं देते। वो लोग इस लड़ाई को तीन साल से भी ज्यादा से लड़ रहे हैं, पर इससे ज्यादा इम्पोर्टेंट उनको अपनी बेटी रेनेरा को ढूंढना है, जो कि ना जाने सेलिब्रेशन को छोड़कर कहाँ चली गई है। और यहाँ पर रेनेरा वही कर रही है जो कि एक मूडी टीनेजर अपनी अनदेखी होने पर करता है। वो गार्डन में बुक पढ़ रही होती है। वहाँ उसकी फ्रेंड रह चुकी क्वीन एलिसेंट आती है जो कि प्रेग्नेंट है और उसकी स्टेप मदर भी। क्वीन एलिसेंट रेनेरा को वहाँ से लेने आई थी और यहाँ से पता चलता है कि दोनों की फ्रेंडशिप के बीच अब बहुत खटास आ चुकी है। अपने रोड ट्रिप पर हंट पर जाते हुए किंग विसरस रेनेरा को याद दिलाते हैं कि वो एक रॉयल family से हैं और उसकी भी कुछ ड्यूटीज हैं, जैसे शादी करना और बच्चे पैदा करना।
ये देखते हुए कि आज एगॉन का बर्थडे है, रेनेरा अपने डैड को याद दिलाती है कि कोई भी उसके लिए यहाँ नहीं है। जैसे वो सब शिकार करने के लिए तैयारी करते हैं, लॉर्ड्स एंड लेडीज डिस्कस करते हैं कि स्टेप स्टोन्स में क्या किया जाना चाहिए। रेनेरा को हंट में आने का बहुत ही पछतावा होता है। यहाँ वो मिलती है जेसन लेनिस्टर से, जो कि उसके लिए ड्रिंक लेके आया होता है और सीधा शादी का प्रपोजल रख देता है और वो उसे लेडी वाइफ भी बुलाता है। रेनेरा वहां से गुस्सा होकर अपने डैड को कन्फ्रंट करने चली जाती है और वो अपने डैड से बोलती है कि वो किसी भी रैंडम इंसान से शादी करेगी पर वो जेसन लेनिस्टर से तो नहीं करेगी। किंग उन्हें बोलते हैं कि उन्हें शादी के लिए बहुत सारे प्रपोजल आ रहे हैं और वो उसकी शादी एक अच्छे इंसान से कराना चाहते हैं, पर यहाँ रेनेरा को शादी नहीं करनी है। रेनेरा वहां से घोड़े में बैठकर जंगल में चली जाती है। उसको फॉलो करते हुए क्रिस्टन कोल भी वहां उसके पीछे चले जाते हैं। थोड़ी सी हार्ट टू हार्ट बात करने के बाद हैंडसम नाइट कोल के साथ रेनेरा मैरिज के बारे में दोबारा सोचने लगती है। यहाँ सब हंट करने आए हैं, पर रॉयल आइडिया हंटिंग का ये है कि आप तब तक आराम से बैठे रहेंगे जब कोई आपके लिए किसी जानवर को ढूंढ ना ले, तो इसीलिए सब यहाँ इंतजार में हैं। इसी time Jason Lannister king Viserys का दिल जीतने के लिए उन्हें गोल्डन स्पेयर मतलब भाला ऑफर करता है और फिर से दोहराता है कि वो उसकी बेटी से शादी करना चाहता है। यहाँ किंग विसरस ने काफी ड्रिंक करी होती है और उसके क्रेडिट के लिए जेसन का एजम्पशन वो वापस दोबारा खटखटाते हैं कि वो प्रिंस एगॉन को रियाना की जगह उत्तराधिकारी बनाएंगे। किंग को यहाँ जेसन कुछ ज्यादा पसंद नहीं आता। यहाँ ओटो हाईटावर फिर से नया षड्यंत्र रचते हैं और वो एक बार फिर मैच मेकर बनने का फैसला करते हैं और वो किंग विसरस को रेनेरा के फ्यूचर हस्बैंड के लिए नया सजेशन देते हैं, प्रिंस एगॉन the second. उसका मानना है कि ऐसा करने से आयरन throne के लिए सिर्फ एक ही वारिस होगा। वो लड़का अभी दो साल का ही तो हुआ है, किंग विसरस उसे बोलते हैं। जब तक लोनन स्ट्रॉन्ग, जो कि मास्टर ऑफ लॉज और लॉर्ड ऑफ हरेनल हैं, इस मैटर में अपनी राय देने आते हैं, तब तक किंग विसरस काफी नशे में होते हैं। एडवाइजर यहाँ सजेस्ट करते हैं कि रेनेरा की शादी house वेलेरियन के सी स्नैक यानी कोलेरिस वेलेरियन के बेटे लेनोर से करा दे। ऐसा कर कर उनके रिलेशन भी अच्छे हो जाएंगे। यहाँ किंग्सवुड में रेनेरा और क्रिस्टोन बातें कर रहे होते हैं, तभी हॉरर मूवी की तरह जंगली सुअर अचानक से उन पर हमला कर देता है। रेनेरा उसे मार गिराती है अपने नाइफ से और यहाँ काफी खून रेनेरा पर गिरता है। दूसरी तरफ नशे की हालत में किंग विसरस क्वीन एलिसन को रिवील करते हैं कि एक भविष्यवाणी का सपना उन्हें बहुत पहले आया था, जिसमें उन्होंने अपने सन को एगॉन the conqueror का क्राउन पहने देखा। यहाँ एगॉन targeryen फाउंडर और फर्स्ट किंग है targeryen dynesty के, जबकि किंग विसरस और क्वीन एलिसन के सन का नाम Prince Aerion the second Targaryen है। इसमें आप कंफ्यूज मत होना।
तो यहाँ से ये भी पता चलता है कि किंग विसरस को एक लड़के की इतनी चाहत क्यों थी, लेकिन किंग यहाँ खुद को दोषी भी मानता है क्योंकि उनकी वजह से उनकी फर्स्ट वाइफ एमा की डेथ हो गई थी और अपनी गलती सुधारने के लिए रेनेरा को उन्होंने उत्तराधिकारी बनाया था, पर अब उन्हें श्योर नहीं है कि वो सही डिसीजन था कि नहीं। नेक्स्ट डे सोल्जर्स को शिकार करने के लिए एक हिरन मिल जाता है और शिकार करने से मेरा मतलब है कि दस वॉरियर यहाँ जानवर को लंबे समय तक स्थिर कर कर रखते हैं ताकि किंग विसरस भाले को जानवर के दिल पर मार सके। house of the dragon में रियली में इस episode में जानवरों पर काफ़ी वायलेंस दिखाया गया है। यहाँ नरेरा के साथ बिल्कुल अपोजिट हुआ है, जो उस जंगली सुअर के खून से लथपथ है जिसे उसने अभी हराया है और एक रियल क्वीन की तरह कैंप में वो वापस आती है। ओटो हाईटावर जो अभी भी योजना बना रहे हैं, वो चाहते हैं कि प्रिंस एगॉन को उत्तराधिकारी बनाया जाए। Otto Hightower queen Alicent को किंग विसरस के दिमाग में ये विचार को डालने की कोशिश कराते हैं। वो यहाँ रनेरा के प्रति रॉयल्टी के लिए रेजिस्टेंट यानी प्रतिरोधी हैं। बाद में क्वीन एलिसेंट ने किंग विसरस को सजेस्ट किया कि रेनेरा केवल तभी शादी करेगी जब उसे लगे कि वो शादी उसकी पसंद की है। एलिसेंट किंग को बताती है कि प्रिंस डेमन और लॉर्ड कॉलरिस वॉर हार रहे हैं और किंग को उनकी हेल्प करनी चाहिए, पर किंग यहाँ उनकी हेल्प नहीं करना चाहता। यहाँ हम ये भी नोटिस करते हैं कि किंग विसरस के लेफ्ट हैंड की फिंगर्स काली पड़ने लगी है क्योंकि उनके लेफ्ट शोल्डर में आयरन throne से जो घाव हुआ था शायद उसी से उनका लेफ्ट हैंड भी खराब होने लगा है। किंग विसरस क्वीन एलिसेंट की बात मानकर डेमन और कॉलरिस की हेल्प के लिए ऑर्डर भेजते हैं। तभी वहाँ रेनेरा आती है और वो दोनों शादी की बात स्टार्ट करते हैं। रेनेरा यहाँ बोलती है कि किंग उसकी शादी इस डर से करा रहे हैं ताकि वो उसे प्रिंस एगॉन से बदल सके। यहाँ किंग उसे बोलते हैं कि वो उसकी वारिस है और उसे कोई नहीं बदल सकता। उसे अपनी family स्टार्ट करनी होगी और अपनी लाइन को आगे बढ़ाना होगा और वो अपनी शादी अपनी चॉइस से कर सकती है। अब हमें स्टेप स्टोन के संघर्ष को दिखाया जाता है। डेमन, कॉलरेज और उनके लोग यहाँ परेशान हैं क्योंकि dragon भी यहाँ उनकी हेल्प नहीं कर पा रहे हैं। क्राफीडर और उनके लोग गुफा में छुपे होने से वो उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ पा रहे। डीमन वहाँ पहुँचता है और उसे किंग का लेटर मिलता है जिसमें हेल्प भेजने का प्रॉमिस लिखा होता है। अपने अभिमान में डेमन उस मैसेंजर को मार देता है और अकेले ही क्राफीडर से लड़ने चला जाता है। डेमन वाइट फ्लैग की आड़ में क्राफीडर और उसकी आर्मी को केव से बाहर निकालने में सक्सेसफुल होता है। डेमन दर्जनों दुश्मनों को अकेले ही मार देता है, सैकड़ों तीरों को भी वो गिरा देता है। dragons भी वहां आकर क्राफीडर की आर्मी को मार देते हैं। अब लास्ट में हम देखते हैं डेमन को, जो खून में सना हुआ केव से बाहर निकलता है और क्राफीडर की आधी कटी हुई बॉडी को खींचते हुए बाहर निकलता है। तो ये तीन साल की उथल पुथल आखिरकार एंड हो जाती है और यहीं पर house of the dragon का episode नंबर थ्री एंड होता है।
आप लोगों की क्या राय है नीचे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब मैं मिलती हूँ नए episode के साथ, तब तक आप are for you channel के बाकी वीडियोस को एंजॉय करें। See you next time.